Hello traders and welcome to the studio members Bajaj finance का एक ट्रेड अपना चल रहा है एंड इस वाले लेवल पर हमने अपने कंफर्मेशंस लिए थे ट्रेड एग्जीक्यूट करने के। हालाँकि उम्मीद ये थी कि प्राइस एक अच्छा मूव हमें लगभग हमारी रेंज से अप साइड की तरफ़ यहाँ तक दिखा सकता है, बट ऐसा कोई मोमेंटम हुआ नहीं इसके अंदर। और प्राइस इस वाली रेंज से जहाँ पर हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, प्राइस अप साइड की तरफ़ गया और पूरे दिन देखिए ये साइड वे मूव में ही रहा है और अभी भी ये कोई बहुत बड़ा अच्छा मोमेंटम दिखा नहीं रहा है। यहाँ पर जब आप हम लोग ट्रेड बुक अपनी देखेंगे तो देखिए पोजिशन बुक में इस वक्त का थर्टी वन रुपीज़ के प्रॉफिट में पड़े हुए हैं। <laughs> पाँच सौ तेरह रुपये हो गया लीजिए। साइड वे रहा है, रही है मार्केट, नब्बे क्वान्टिटीज़ को हमने बाई किया हुआ था, अभी देखिए हम लोग लॉस में आ चुके हैं। Stop-Loss हालांकि ऑर्डर बुक में जाएंगे, Stop-Loss लगा हुआ है हमारा सेवन सिक्स थ्री फाइव पर, सॉरी सेवन सिक्स Stop-Loss है सेवन सिक्स ज़ीरो थ्री पर Stop-Loss लगा हुआ है, तीस रुपये के आसपास का Stop-Loss आया था हमारा। पोजीशन बुक लीजिए नब्बे रुपये के लॉस में हम लोग बैठे हुए हैं, कोई अच्छा मूव हो नहीं रहा है। लास्ट डे भी हमने अपने जो ट्रेड एग्जीक्यूट किया था उसमें भी ठीक ठाक ही मूव रहा था, लेकिन अभी देखिए क्योंकि कल भी हमने जो ट्रेड एग्जीक्यूट किया था उसमें भी हम बिल्कुल ही जीरो प्रॉफिट जीरो लॉस पर निकले, जो शायद एक्सिस बैंक अपना ट्रेड था। आज बजाज फाइनेंस को ट्रेड किया, कुल हम कहाँ पर हैं, बिल्कुल कॉस्ट टू कॉस्ट है ना, ये देखिए कोई बड़ा मूव नहीं है। काम करते हैं अब यहाँ से चुपचाप बाहर निकलते हैं। Order book stop loss cancel, चलिए इसको कैंसिल कर दिया है। वापस पोजीशन बुक में थर्टी सिक्स रुपीज़ का लॉस, सत्ताईस अट्ठाईस सौ रुपये के लगभग हमने इसके अंदर अपना रिस्क लिया था। अपने लिए रिलैक्स सेटअप्स कुछ इस तरह के होने चाहिए जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो ना तो किसी भी तरह का टेंशन ना हो, क्या होगा, प्रॉफिट हिट होगा या लॉस हिट होगा, किसी तरह की टेंशन ना हो। हमें इसीलिए सबसे अच्छा ये सेगमेंट लगता है इक्विटी। चुपचाप अपना आपकी जितनी कैपेसिटी है, आप 500 की कैपेसिटी ले सकते हो, आपकी पचास रुपये की कैपेसिटी है, आपकी पाँच रुपये की कैपेसिटी है, पाँच रुपये के लॉस के साथ भी यहाँ पर आकर के आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो without any type of fear. सही एनालिसिस, बस जिस तरह से हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं ना, आपके लिए बस आपके एनालिसिस सही होनी चाहिए, बाकी सब कुछ आप छोड़ दीजिए। ऑप्शन वगैरह में क्या होता है कि एक दिन गए, एक दिन आपको बड़ा अच्छा प्रॉफिट दिखा दस हज़ार पंद्रह हज़ार का, उसी दिन हमारे चलो पंद्रह हज़ार को हम किसी तरह से बीस हज़ार कर लेते हैं, पता लगा बीस हज़ार करने गए पंद्रह का हमारा दस ही बचा। अब उस पाँच हज़ार पर आप लॉस रिकवर करने चले गए तो बचता कुछ नहीं है, लॉस ही होता है। एक दिन आपने बीस हज़ार बना लिए, दूसरे दिन चालीस हज़ार चले गए, एक दिन फिर आपने पाँच हज़ार बना लिए, दूसरे दिन फिर पाँच हज़ार चले गए, ऐसे होते होते एक दिन पूरा अकाउंट साफ हो जाता है, बिकॉज money managment है ही नहीं। मेरा ऐसा मानना है कि ऑप्शंस के अंदर अगर आप मनी मैनेजमेंट कर ले जा रहे हो तो कोई बहुत बड़ा चमत्कार ही है आपके अंदर जो आप ऑप्शंस के अंदर मनी मैनेज कर रहे हो। ट्रेड एग्जीक्यूट कीजिए चाहे जिस भी सेगमेंट में, लेकिन मनी मैनेजमेंट होना चाहिए। मनी मैनेजमेंट कर सकते हो आप, किसी भी सेगमेंट को ट्रेड करो, लेकिन हमारा ऐसा मानना है कि ट्रेड एग्जीक्यूट अगर हम कर रहे हैं तो हमारे लिए मेन है प्राइस एक्शन, कि किस तरह से हम प्राइस एक्शन को रीड कर रहे हैं। तो किसी डॉक्टर ने नहीं बताया है कि आप ऑप्शंस में जाओगे वहीं पर आपको प्राइस एक्शन सीखने को मिलेगा। आप इक्विटीज़ में भी प्राइस एक्शन सीख सकते हो, सीख लो, उसके बाद आप डेरिवेटिव्स ट्रेड करने जाओ, अच्छा रहेगा, या आपकी भलाई के लिए हम बोल रहे हैं। अदरवाइज़ पैसा आपका है, मर्जी आपकी, कोई कुछ ज़बरदस्ती आपसे कर नहीं सकता। आज मॉर्निंग में ये मूवी देख रहे थे मून नाइट, उसमें विलेन का एक डायलॉग होता है, वो बोलता है कि अगर आप बचना नहीं चाहते तो आपको कोई बचा नहीं सकता। बिल्कुल सही बात लगी वो। हम भी अगर कोई काम करें और अगर ख़ुद नहीं जानते हम सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं, अगर हम बचना चा, नहीं चाह रहे हैं तो फिर हमें कोई बचा नहीं सकता। अगर आप खुद अपनी Capital नहीं बचाना चाह रहे हो तो फिर वो कोई बचा नहीं सकता। आप भले ही किसी की भी बात सुनो, कोई भी बोल रहा है, कोई अच्छी सी बुक भी आप पढ़ रहे हो तो पढ़ लो, लेकिन अगर Capital साफ होनी, अगर आप उसको बचा नहीं सकते तो फिर बचा नहीं पाओगे आप, चाहे जितना एफर्ट लगा लें, हम लगा लें, चाहे फिर आप लगा लो। तो इसलिए जितनी जल्दी हो सके सही रास्ते पर आ करके काम सीखो, पहले पहले सीखना। यहाँ पर बस यही नहीं होता, सीखता ही नहीं है कोई, है ना, कि क्या हो रहा है, ये Loss हो रहा है ना, यही तो सबसे बड़ी वो चीज़ होती है जहाँ पर आकर के अपने आप को कंट्रोल करना पड़ता है। Loss में चल रहा है, हमें मालूम है ना कि हमने इतना ही Loss लिया है यहाँ पर कि अगर हिट भी हो जाएगा ना तो हमें कोई परवाह नहीं है, कोई फिक्र नहीं है, हिट होने दो, क्या हो जाएगा। लेकिन जब हम अपनी पॉकेट की जितनी स्ट्रेंथ होती है उस स्ट्रेंथ के बाहर जाकर के Loss करते हैं ना, तो धक धक होने लगती है अंदर ही से, अब निकल जाएं, अब निकल जाएं, अब निकल जाएं, बस निकलते रहिए आप। <laughs> तो यही होता है। आप पाँच सौ रुपये का Loss करने गए, पता चला आप पंद्रह सौ रुपये का Loss करके आ रहे हो, और पंद्रह सौ रुपये का Loss होने क्यों दिया? ताकि आपको अंदर से लग रहा था कि ये ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा, वो चला गया ऊपर, ऊपर गया। जो आपकी Loss की क्वांटिटीज़ है ना, Loss का जो डिजिट है वो ऊपर गई बस। प्रॉफिट हो रहा है उसमें आपकी थिंकिंग क्या है, Loss हो रहा है उसमें आपकी थिंकिंग क्या है। इस बीच में जो जितनी अच्छी तरह से अपने आप को संभालता है ना, बस आप यही मान सकते हो एक कॉमन लैंग्वेज में कि वो उतनी अच्छी तरह से एक ट्रेडर की राह पर या ट्रेडर के पाथ पर आगे की तरफ बढ़ रहा है। अदरवाइज़ और कुछ इसमें साइकोलॉजी नाम दिया गया, आप चाहे जो भी रख लो, सारी चीज़ें बेकार है। प्रॉफिट के समय आप अपने आप को कितनी अच्छी तरह से संभाल रहे हो होल्ड करने के लिए, और Loss के टाइम पर आप कितनी तरह, कितनी अच्छी तरह से अपने आप को संभाल रहे हो होल्ड करने के लिए। चलिए फिलहाल अब बातें बहुत हो गई हैं और Loss <laughs> हो रहा है अपना, ये सच बात है। कम हो या ज़्यादा Loss होता तो बुरा तो लगता ही है, जो जैसा कि अभी हमको लग रहा है। सात आठ हज़ार रुपये के प्रॉफिट में हम यहाँ पर थे, लेकिन क्या ही बताएं। टारगेट हालांकि ऊपर का था seven seven six three. Day time frame पर बहुत ज़्यादा कुछ हम आपको इंडिकेट नहीं करेंगे, जस्ट ये वाला जो अपना स्विंग हाई है, यहाँ से हमने कोशिश की थी ट्रेड एग्जीक्यूट करने की। एक्सपेक्टेशन थी कि इस वाली रेंज को प्राइस अगर अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट मार देगा तो अच्छा मूव हमें देखने को मिल जाएगा, अदरवाइज ऐसा कुछ हुआ नहीं। एंड यहाँ पर जिस तरह के प्राइस एक्शन बने, ये वाले, इसको प्राइस ने अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट दिया था Volume के साथ। यहाँ देखिए Volume के साथ प्राइस ने ब्रेकआउट दिया। फिर से देखिए क्या हुआ कि वॉल्यूम्स मेरी नीचे की तरफ आ रही हैं बट वॉल्यूम्स कम हो रही हैं, और लास्ट ट्रेडिंग सेशंस आते आते प्राइस ने मोमेंटम दिखाया अपसाइड की तरफ। ओके, तो ये वाला जो हमारा स्विंग बना था ये इंपॉर्टेंट स्विंग था, और प्रीवियस जिन स्विंग्स को ये ब्रेक करके आया है वो भी। अब सीधे फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर, डे टाइम फ्रेम पर हमने बताया आपको वो जो ग्रीन वाली कैंडल थी वही इंपॉर्टेंट। ओके, तो प्राइस इस वक्त का सेवन सिक्स टू फाइव का चल रहा है। एंड अब नॉर्मल मार्केट तो क्लोज ही हो चुकी होगी, स्क्वायर ऑफ करके देखते हैं, स्क्वायर ऑफ होगा नहीं, order has been successfully placed हो गया ऑर्डर, लीजिए निकल गया। ओ और होल्ड कर सकते थे दो चार मिनट, हो सकता है यहाँ से ऊपर ही निकल जाता ये। <laughs> जाने दीजिए, सुबह से तो गया नहीं है, अब क्या जाएगा। कितना लॉस बुक हुआ आपने? सात सौ बीस रुपये का, सात सौ बीस रुपये माइनस में है। जाने दीजिए, होगा। कल एक भी रुपये का प्रॉफिट नहीं था, आज सात सौ बीस। कल प्रॉफिट नहीं था एक भी रुपये का और ब्रोकरेज ही कटी थी। शाम को जो मैसेज आया ना, तो करीब चार वार सौ के आसपास ब्रोकरेज कटी थी। और आज का ही मिला लीजिए आप, हज़ार या ग्यारह ग्यारह सौ रुपये हम लोग लॉस में होंगे, क्योंकि सात सौ बीस रुपये का लॉस है, बाकी ब्रोकरेज आ जाती साढ़े तीन चार सौ रुपये की, तो हज़ार रुपये से ऊपर गए अपना यहाँ पर। आज के दिन भी लॉस ही होगा। जाने दीजिए, एक सेटिस्फेक्शन बच जाता है आखिरी में कि आपका Stop-Loss हिट नहीं हुआ, आपने जो Stop-Loss लगाया वो कहीं ना कहीं सेफ Stop-Loss था। अब Stop-Loss को भी बहुत ज़्यादा क्लेरिफाई करने की ज़रूरत नहीं, हमने क्यों यहाँ पर Stop-Loss लगाया, ये जस्ट हमारा स्विंग एरिया है। खुद देखिए यहाँ पर प्राइस ने अप मूव दिखाया, डाउन स्विंग, ट्रेड एग्जीक्यूट कर देने के बाद में जो मेरा स्विंग था, जो सेफ स्विंग था, यहाँ पर अपना Stop-Loss लगाया। हालांकि Stop-Loss हम यहाँ पर भी लगा सकते थे और क्वांटिटीज हमारी बढ़ जाती, लेकिन नहीं, हमें सेफ Stop-Loss जो लगा हमारी रीडिंग के अकॉर्डिंग और प्राइस जो volume है इसके अकॉर्डिंग। तो जस्ट हमारे पास ये वाला जो स्विंग बन रहा था ना, ये एक जस्टिफाइड स्विंग था जिसके नीचे Stop-Loss हमने लगा दिया। देखिए इसी की बात कर रहे थे ना, अगर थोड़ी देर और रुक जाते तो प्राइस हमारा सीधे ऊपर था, लेकिन ऑर्डर लगाया और वो एग्जीक्यूट ही हो गया। <laughs> ऑर्डर बुक चलिए चलिए वीडियो को यहाँ पर क्लोज करते हैं। मॉर्निंग से तबीयत सही नहीं है तो हमारी आवाज़ में भी वही चीज़ लग रही होगी, थोड़ा सा अंदर से वीक फील कर रहे हैं हम, कमज़ोर फील कर रहे हैं। ये रिकॉर्ड तो हमें मॉर्निंग से ही करना था, बट अंदर से स्ट्रेंथ फील नहीं हुई उस तरह की, तो इसलिए हमने रिकॉर्ड किया नहीं उसको, बिकॉज काफ़ी ज़्यादा वीकनेस लग रही थी और अभी भी वीकनेस ही है, बट स्क्वायर ऑफ टाइमिंग है तो हम जस्ट इसको स्क्वायर ऑफ ही कर रहे हैं। स्क्वायर ऑफ करते करते ही छोटा सा वीडियो शायद आई थिंक आठ नौ मिनट का होगा, तो वही आप लोगों तक हो सकता है शाम को हम अपलोड करूँ, मे बी चांस हम अपलोड ना भी करें। चलिए देखते हैं, शाम को पता ही चल जाएगा। Thanks and we will meet again.